हेलो गाइस मैं हूं मैं से सिंग स्वागे थे आपका मेरे चैनल फिशन फिटी आफ है में और आज की इस वीडियो में आपके साथ शियर करने जा रहे हूं इस वाइट अनारकली ड्रेस का लुक स्टिचिंग एंड कटिंग तो देखने के लिए पूरा देखे और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूले फ्रेंट्स यह मैंने मार्केट से यह वाइट में चिकिन कारी फेवरिक को परचेस किया था जैसा कि आपको कैटलॉक में दिखाया जा रहा है सेम टू सेम फेवरिक भी मुझे मार्चे से मिल रहा था पट मैं थोड़ा ड मार्च मीटर फेवरिक लगा अगर आप कम लेना चाहें तो कम में भी आप इसको अच्छा घेरदार बना सकते हैं तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग कर लेंगे जैसे कि मैंने अपनी बाकी की वीडियो में आपको बताया है उसी के तरह से में इसका टॉप पार्ट कर लूँगी क्योंकि इसके लिए मैं अपना टीशिट यह अपनी कुर्ती का यूज करती हूं और वैसे भी अप विष्ट पार्ट में हम अपना विष्ट का साइज प्लस वन इंच एक्स्ट्रा कर लेते हैं सेम उसी तरीके का पाकी का हम नाप ले लेंगे यह इसका पैक पार्ट जो कि मैंने अगें अपने नाप से कट कर लिया फिर हम लेंगे कलियों को कट करने के लिए यह पूरा तो यहां टारा थीड किले का बैण और रहें को कड कर लिया है को अब हम कलीयों को कट कर लिएंगे पहले हम 20 बश्रीव इस iron के मैंने ट्रीङ कर लिया है कि आप सता पार्ट को कुड करकर लिया है कि अधिया ह। और इस तरीके का डिजाइन दिया है जो कि इस कैटलोग में दिया था तो इसी तरीके का मैंने कुछ इसमें डिजाइन दिया है आप चाहे तो अपने चॉइस के कोडिंग कोई भी डिजाइन दे सकते हैं कि इसमें मैंने पीछे में अस्तर के अलापर थोड़ा और ट्रांस्पारेंट था तो मैंने नीचे के पार्ट में इसमें यह अगेन कॉटन का फैवरिक लगा दिया है आप इसमें कभी लगा सकते हैं जैसा भी आपको कमफर्टिबल हो आप उसके कोदिंग कर सकते हैं और यह बैक पार्ट रेडी हो गया है अब हम दोनों को स्टीच कर देंगे और स्लिप्स को भी इसके साथ हम लगा देंगे यह मेरा टाप पार्ट रेडी हो चुका है स्लिप्स लगा के फिटिंग करके मैंने इसको पूरी तरीके से रेडी कर लिया है अब हम इसके बॉटम पाट की तैयारी करेंगे तो बॉटम पाट के लिए हम कपड़े को फोल्ड कर देंगे आप चाहे तो जिस तरह मैंने भी दिखाया आप उस तरह के से कलिया निकाल सकते हैं तो यहां पर आपकी वेश्ट में आपको वेश्ट का साइज निकाल के जितनी भी कलिया आपको रखनी है बनानी है आप उसमें उसको भाग दे दीजिए और एक इकस्टा कर दीजिए तो यह मैंने साइस के कोडिंग कलियों को कट कर लिया है तो उपर की मेरी लेंथ आई है फोर और नीचे का मैं लूंगी टैन लेंथ अपना आप कर लूंगी इसके बाद उसी कली के साइस की बाकी कलिया में कट कर दूंगी तो यह देखिए मेरी एक कली जो है इस तरीके से रेडी हो जाएगी अब में बाके की कलिया भी इसी साइस से कट कर लूंगी इसमें हम वन इंच इसलिए लेते क्योंकि हाफ इंच हमको इस सिलाई में चला जाता है और बाकी का हम लोगों का फिटिंग रहता है तो अब मैंने ये सारी कलिया और मॉस्ट कर ली है जिस तरह हमने इन कलियों को कट किया है सेम उसी शेप में हम हम इनको स्टिच कर लेंगे हाफ आफ इंच हम दोनों साइट से इसको जॉइन करके हम सारा फिवरिक में स्लाई कर देंगे सारी कलियों को जोड देंगे तो कुछ इस तरीके से मेरी सारी कलियां जुड़ गई है इसमें जो भी पार्ट उपर नीचे आप उसको अराम से बाद में कट कर सकते हैं बॉर्डर लगाने से पहले तो दोनों पार्ट की कलियां आगे और पीछे की साइट की दोनों कलियां जुड़ चुकी है और अब हम इस कलियों को अपना टॉप पार्ट में अटैच कर लेंगे लाइनिंग के लिए मैंने अंदर में फैबरिक लिया था जो कि मैंने बाद में इसको रिमूब कर दिया क्योंकि मुझे जादा कमफोर्टिवल नहीं लग रहा था आप चाहें तो लगा भी सकते वैसे भी कॉटन फैबरिक है तो तो अब हम दोनों पार्ट को जॉइन कर लेंगे और यह बॉर्डर को मैंने लगा दिया था क्योंकि इसको इस्टीच करने के बाद हमको लैंट देखनी है और यह बॉर्डर पूरी तरीके से लग गया यह अंदर में मैंने लाइनिंग का यूज किया था और हम इसको स्टीच करने के बाद इसका फाइनल लुक आप देख सकते हैं फिर मिलूगी नई वीडियो के साथ तब तक तक